तो सभी को जय हिंद, मैं जीवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। और चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो जल्दी से सभी मेरे को एक कंफर्मेशन दे दो, क्या मेरी आवाज़ आप सभी को साफ सुनाई दे रही है? और सेशन को हम शुरू करते हैं फटाफट, जल्दी से आपका सेशन शुरू हो चुका है। ओके, आवाज़ एकदम परफेक्ट आ रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वही परमवीर चक्र। इसमें आज आपको geography, static GK, history, major portion आज हिस्ट्री का रहेगा जो हम क्वेश्चंस आज हम इसमें करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से बताइएगा किस पर्सन को भारत में फादर ऑफ आर्कियोलॉजी कहा जाता है? Which person is known as father of archaeology in India? Sir William Jones. Sir William Jones का जो रिलेशन है वो 1786 में इन्होंने वॉरेन हेस्टिंग के साथ मिलकर एक पार्टी बनाई थी, एशियाटिक सो, सोसाइटी ऑफ बंगाल। ये एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल जो थी, जो हमारे आ, इस्लामिक लिटरेचर और जो हमारे एशियंट हिंदू लिटरेचर था, इसका ट्रांसलेशन किस में करते थे? इंग्लिश में। तो अगर कभी क्वेश्चन आए कि गीता का जो ट्रांसलेशन है वो इंग्लिश में किसने करा था, तो विलियम जोन्स। जेम्स प्रिंसेप ने 1838 में, ठीक है, ये पहले पर्सन थे जिन्होंने डिसाइफर्ड, डिसाइफर्ड यानी एक तरीके का डिकोड करा था, ओके, अशोकाज इंस्क्रिप्शंस, ओके, अशोक के इंस्क्रिप्शंस को, अशोकाज इंस्क्रिप्शन को, ओके, ये चीज। फिर इसके बाद आता है आपका मैक्स मूलर। मैक्स मूलर ने जो वैदिक आर्यंस है उनके बारे में बताया था कि जो वैदिक आर्यंस थे वो कहाँ से आए थे, वो आपके सेंट्रल एशिया से आए थे। कहाँ से? सेंट्रल एशिया से आपका आए थे इंडिया में। और अलेक्जेंडर कनिंघम, इन्हें फादर ऑफ आर्कियोलॉजी कहा जाता है क्योंकि 1861 में इन्होंने archaeological survey of India ASI की फाउंडेशन करी थी। I hope आप सभी लोगों ने लिख लिया होगा। हाँ, आकाश शर्मा ठीक हुआ था exam, okay very good. Christine, सभी लोग आ चुके हो, वेलकम सभी का। चलिए अगला क्वेश्चन, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। प्रयाग प्रशस्ति पत्र, क्वेश्चन को पढ़िए और इसका आंसर देने की कोशिश करिए। प्रयाग प्रशस्ति पत्र किस पर्सन के लिखा है? Consider the following statement regarding Prayag Prashasti. It was considered by Sanskrit in Sanskrit by Nagsen. It describes the circumstances of Samudragupta accession, his military campaign in North India and Deccan. देखो, समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त फर्स्ट ऐसा रूलर था जिसने साउथ इंडिया में विक्ट्री मिली थी, तो इसी वजह से इसे नेपोलियन, ठीक है, नेपोलियन भी कहा जाता है। ये आपका एक अच्छा बहुत पोएट था, तो कवि राज भी बुलाया जाता है। इसने आ, बौद्ध मोनेस्ट्री बनाने की परमिशन दी, दी, दी थी, तो अनुकंपन भी इसे बुलाया जाता है। और इसको भगवान विष्णु का भगत था, तो परम, परम भागवत भी इसे कहा जाता है, भागवत। अच्छा, इसकी माताजी जो थी वो एक लिच्छवी राजकुमारी थी, तो ये अपने आप को लिच्छवी दोहित्र भी बुलाता था, लिच्छवी दोहित्र भी बुलाता था, ये इसी के नाम है। और इसने अश्वमेघ यज्ञ करवाया था, तो अपने आप को अश्वमेघ पराक्रम, अश्वमेघ पराक्रम के नाम से भी इसको बुलाया जाता था, यानी ये समुद्रगुप्त के नाम थे। समुद्रगुप्त आपका 335 से 375 एडी तक इसने रूल करा है, 335 से 375 एडी तक इसने रूल करा है। ओके बिष्ट जी, आज, आज आप आ, पहली बार आए हो, ठीक है। मेरे क्वेश्चन सारे हिंदी में रहते हैं, लेकिन <clears throat> आज क्वेश्चंस थोड़े बड़े-बड़े हैं, इस वजह से इंग्लिश में है, तो कोप अप करिए, इंग्लिश भी ज़रूरी है। वैसे मैं हमेशा हिंदी में भी क्वेश्चन लाता हूँ, केवल आज ही इंग्लिश में है, तो ध्यान रखिएगा। It was composed in Sanskrit by Nagsen. तो कंपोज्ड तो संस्कृत में की गई है, और संस्कृत की कौन सी शैली में? चंपू शैली में, ठीक है, चंपू। लेकिन नागसेन जो था इसके समय में नहीं था, ये लिखा है आपका हरिसेन ने। किसने लिखा है? हरिसेन ने से लिखा है। तो आपकी पहली स्टेटमेंट गलत हो गई, ठीक है, आपकी पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। आपकी सेकंड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि समुद्रगुप्त ने पहला रूलर था एशियन इंडिया का जिसने साउथ इंडिया को जीता था, कांचीपुरम को जीता था, तो इसी वजह से इसका क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन, Which of the following statements are correct? The first gold coins were issued by the Indo-Greeks. पहले गोल्ड कॉइन्स इंडो ग्रीक्स ने इशू करे थे। ओके, जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. आराम से पढ़ो और इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करो। ओके, पहले गोल्ड कॉइन्स सबसे पहले किसने दिए थे? इंडो ग्रीक्स ने दिए थे। ओके, और जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. Okay, first Indo Greek coins किसने दिए थे? और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके, जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. Okay, answer तो करो इस क्वेश्चन का। मैं थोड़ा यहाँ पे एक टेक्निकल इशू आ रहा है उससे डील कर रहा हूँ। हम्म, तो <clears throat> what will be the answer of this question? The first Greek coins, okay, were issued by Indo-Greeks. The first coin bear the name of images were issued by Guptas. So what will be the answer of this question? Okay, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हो good evening both. Okay, so इस क्वेश्चन का आंसर एक्चुअली क्या है, देखो इंडो ग्रीक्स तो नहीं थे। भारत में सबसे पहले जो गोल्ड कॉइन्स चलाए थे, ठीक है, भारत में जो सबसे पहले गोल्ड कॉइन्स चलाए थे वो किसने चलाए थे? कुषाण ने चलाए थे, कनिष्क जिस डायनेस्टी से था। और जो कॉइन्स पे आपका नाम लिखा हो रहता था वो आपका किसने करा था? वो आपका इंडो ग्रीक ने करा था, इंडो ग्रीक्स ने। मिनेंडर का नाम आपने सुना होगा, तो वो इन्होंने शुरू करा था, ठीक है। तो इस वजह से दोनों ही स्टेटमेंट आपकी गलत है, डी ऑप्शन होगा, neither one neither two. Okay, दोनों ही ऑप्शन गलत है। ओके <clears throat> ओके, चलिए अगला question, amongst the following latest organisation was, इनमें से कौन सी लेटेस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी? कांग्रेस से पहले की ऑर्गेनाइजेशन है ये, आपको बताना है। Amongst the following which of the following is the latest organisation? British Indian Association, Bombay Association, Madras Mahajan Sabha और East Indian Association London. Congress से पहले कौन कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज है वो यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो ये आपकी क्या है, मद्रास महाजन सभा। यहाँ पर आपको देख लीजिएगा, सारी मैंने एक लिस्ट बनाई है। सबसे पहले आपका Bengal India British Indian Association बनी थी बंगाल में राधाकांत देव के द्वारा, फिर बॉम्बे एसोसिएशन बनी थी दादा भाई नौरोजी द्वारा, फिर मद्रास नेटिव एसोसिएशन बनी थी 1852 में, और फिर ईस्ट इंडिया एसोसिएशन बनी थी 1866 लंदन में। इसी के बेसिस पे इलेक्शन लड़के दादा भाई नौरोजी 1892 में पहले इंडियन बने थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में मेंबर बने थे। पूना सार्वजनिक सभा 1870 MG Ranade, Indian National Association 1876 SN Banerjee, और लास्ट थी मद्रास महाजन सभा जो 1884 में बनी थी सुब्रमण्यम अय्यर ने, और उसके बाद 1885 में ए ओ ह्यूम ने आपका कांग्रेस की फॉर्मेशन करी थी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ओके, अगला question, following the uh, following the rejection of the recommendation of Simon Commission by Indians, an all party conference was held in May 1928. आपको मैं बता दूं 1927 में लंदन में आपका साइमन कमीशन की फॉर्मेशन की गई थी। ओके, साइमन कमीशन को बनाया गया था और 1927 में ही आईएनसी का एक सेशन होता है। ठीक है, आईएनसी का सेशन होता है कहाँ पर? आपका मद्रास में। ठीक है, जिसमें जिसमें आ, जो ये बात की गई जाती है कि बॉयकॉट करेंगे हम साइमन कमीशन का। खैर, अगले साल ये साइमन कमीशन भारत आता है और भारत जब आता है तो जितनी भी भारत में पार्टियां हैं वो इकट्ठी होती हैं और वो क्या मोतीलाल नेहरू की एक कमेटी को अपॉइंट करती हैं टू ड्रॉ अप कॉन्स्टिट्यूशन, कि वो भारत के लिए संविधान बनाए। हम अंग्रेज़ों को बताना चाहते थे कि हम भी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, हम भी अपनी कंट्री के लिए लॉ बना सकते हैं। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन था इसको फेमस नाम था इसका नेहरू रिपोर्ट। ठीक है, नेहरू रिपोर्ट। और इस नेहरू रिपोर्ट में आपका जो मांग की गई थी वो किसकी मांग की गई थी? डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी। किसकी? डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी, ध्यान रखिएगा। इसी समय मोहम्मद अली जिन्ना ने भी एक दिया था जिसे जिन्नाज 14 पॉइंट कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? जिन्नाज 14 पॉइंट कहा जाता है। जय हिंद राम कुमार। चलिए अगला question, which of the following is the last Mauryan king? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दो उसका। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये तो, आंसर दो। What will be the answer of this question? Okay <clears throat> जल्दी से बताइएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये तो। देखते हैं कौन देता है इस क्वेश्चन का आंसर, और सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा। हम्म ए ओ ह्यूम, जय हिंद। दीपिका प्रजापति ने आंसर सही दिया। चलो जल्दी से बताओ, विच ऑफ द फॉलोइंग। देखो मौर्यन एम्पायर के बारे में अगर मैं बात करूं, ठीक है, मौर्यन एम्पायर ये भारत का एक तरीके से पहला एम्पायर था, ठीक है। ये मौर्यन एम्पायर जो था, इसका जो टाइम पीरियड है, चंद्रगुप्त मौर्य ने 321 बीसी में इसकी फाउंडेशन रखी थी और फिर ये आपका एग्जिस्ट करता है 185 बीसी तक। इसमें टोटल 9 रूलर हैं, लेकिन हम पढ़ते केवल 3 के बारे में हैं। नंबर 1 चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और उसका बेटा अशोक। सो लास्ट जो रूलर था वो था बृहद्रथ। इसको जो मारा था वो किसने मारा था? पुष्य मित्र शुंग ने मारा था। किसने मारा था? पुष्यमित्र शुंग ने इसको मारा था और शुंग डायनेस्टी की फाउंडेशन करी थी। कई बार यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि मौर्य डायनेस्टी के बाद कौन सी डायनेस्टी आई थी, तो मौर्य डायनेस्टी के बाद आपकी शुंगा डायनेस्टी आई थी। और ये ध्यान रखिएगा, ये जो था ना फर्स्ट ब्राह्मण रूलर था, ठीक है, भारत का ये फर्स्ट ब्राह्मण रूलर था। इसके समय में पतंजलि, इसके जो ऋषि थे पतंजलि, वो इसके राजवैद्य हुआ करते थे। उन्होंने योग सूत्र और महाभाष्य दो किताबें लिखी। लिख लीजिएगा, पुष्यमित्र शुंग के समय में क्या कौन थे? पतंजलि जो थे इनके वो थे राजवैद्य, जिन्होंने योग सूत्र महाभाष्य दो बुक लिखी है। और एक हिंदू कोड ऑफ कंडक्ट है जिसे मनुस्मृति बोलते हैं, जिसे क्या बोला जाता है? मनुस्मृति बोला जाता है, वो इनके समय में ही लिखी गई थी, ठीक है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? सोना एक बार बेटा आप मैसेज कर देना आप, ठीक है, आप जो पूछ रहे थे मेरे को। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर बृहद्रथ। चलिए अगला क्वेश्चन, लचित बोरफुकन, ओके, इसके बारे में बताइएगा, ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा?
आ, इस क्वेश्चन का आंसर मैं बताता हूँ। देखो अहोम जो है ये रिसेंटली न्यूज में चल रहा था, इस वजह से मैंने लिया। अहोम ये आपका म्यांमार से आए थे अहोम, ठीक है, और इनके इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। इनका आपका असम में जो भुआ, भूयान करके लैंडलॉर्ड हुआ करते थे उनको इन्होंने हराया था। राम सिंह इनके एक रूलर थे। तो लचित बोरफुकन, तो ये बिल्कुल कमांडर थे अहोम किंगडम के। He also leadership in the battle of Saraighat, ये गुवाहाटी पे ब्रह्मपुत्र नदी के पास लड़ी गई थी 1671 में। अब ये अगर 1671 में लड़ी गई थी तो ब्रिटिशर्स के साथ नहीं हुई थी, ये किसके साथ हुई थी? मुगल्स के साथ हुई थी, ठीक है, मुगल्स के साथ हुई थी। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर 1 एंड 3। आप में से एनडीए के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, ओके, जो आपका एनडीए के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एनडीए में बेस्ट कैडेट मेडल दिया जाता है। तो 1999 से जो एनडीए में बेस्ट कैडेट मेडल होता है वो उस मेडल का नाम है लचित बोरफुकन मेडल कहा जाता है उसे, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, मोपाला विद्रोह, इसे मापिला विद्रोह या मोपाला विद्रोह भी कहा जाता है। इसको वैगन, वैगन ट्रेजेडी भी बोला जाता है, ठीक है। ये जो था ना मोपाला, जो आपके लैंडलॉर्ड होते थे ना, जमींदार होते थे, ओके, उन्हें मोपाला कहा जाता था। ये एक्चुअली स्टोरी ऐसा है, ये इस, इस साल इसके पूरे 100 साल हुए हैं, ये 1921 में हुई थी। इसके नेता जो थे अली मुसलियार थे। कौन थे? अली मुसलियार। ये शुरू तो आपका जमींदारों के विरुद्ध हुआ था आंदोलन, लेकिन बाद में चल के क्या हो गया था, हिंदू मुस्लिम दंगों में कन्वर्ट हो गया था। तो मालाबार रीजन यानी केरला में हुआ था, ठीक है। It was against British and Hindu lord, okay, तो ब्रिटिश और हिंदू लॉर्ड के बीच में नहीं था, ओके। फिर it is also led communal violence between Hindu and Muslims, और इसके नहीं, ये हिंदू ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट भी हुआ था, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट भी हुआ था 1921 में। और आपका ये 100 सेंचुरी, तो इसका आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। तीनों ही इसके आंसर सही होंगे, ओके। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Option number C will be the right answer for this question, okay, सही है इसका आंसर ऑप्शन नंबर।
ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। हम्म, डी इसका राइट आंसर। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ आंसर। हाँ, वन टू थ्री बिल्कुल सही आंसर है इसका। चलिए अगला क्वेश्चन, नालंदा, राजगीर, सारनाथ, लोथल। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, जरा मैच करके बताओ इनमें से कौन सा गलत है। Which of the following is wrong. Okay, wrong और राइट आपको निकालना है। सिलेक्ट दी कौन सा करेक्टली मैच कौन कौन सा है, जल्दी से बताओ। <clears throat> Nalanda a great Buddhist learning centre, बिल्कुल। नालंदा यूनिवर्सिटी कुमारा गुप्त ने इसकी फाउंडेशन करी थी, बिल्कुल सही बात। राजगीर मगध की कैपिटल होती थी, लेकिन वहां पे अशोक की लाट, ये जिसे लॉयन कैपिटल ऑफ अशोक हम बोलते हैं, हमारा जो नेशनल एम्बल है, ये तो हमने सारनाथ में है। ये कहाँ पे है? सारनाथ में अशोक स्तंभ है। तो आपका सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गई। अब जिसमें सेकंड है वो आंसर नहीं होगा, ठीक है। सारनाथ गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था, जिसे धम्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। लोथल इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक एशियंट डॉकयार्ड है, तो बिल्कुल सही है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। हम्म, okay, so option number C will be the right answer of this question. अगला क्वेश्चन, चलिए आंसर दीजिएगा इस क्वेश्चन का, फिर मैं आपको समझाता हूं। जल्दी से आंसर दो। यस, थोड़ा आज क्वेश्चन का लेवल यूपीएससी के पूरा अप टू डेट रखा है, जिसमें आपको फुल कंसेप्चुअल नॉलेज होनी चाहिए। तो क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है कि एकदम मैं एकदम ताबड़तोड़ तरीके से कराऊं, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। Consider the following statement regarding Joseph Francis Dupleix. Dupleix एक फ्रांसीसी गवर्नर जनरल था इंडिया में, और वो पहला ऐसा यूरोपीय था जिसने इंडिया की इंटरनल पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करना शुरू करा था। तो ये जो स्टेटमेंट है ना, डिड नॉट इंटरफेयर, ये एकदम गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ क्या ढूंढ रहा है, इनकरेक्ट ढूंढना है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हमें यहाँ क्या ढूंढना है, इनकरेक्ट ढूंढना है। देखो, हम लॉर्ड वीजली की बात करते हैं। लॉर्ड वीजली, लॉर्ड वीजली ने सब्सिडरी अलायंस इंडिया में लाया था 1798 में, आपको मैंने कई बार पढ़ाया भी है। लेकिन इंडिया में जो सब्सिडरी अलायंस लाने का ओरिजिनेटर कहा जाता है वो डुप्ले को ही कहा जाता है, ठीक है। वो किसको कहा जाता है, डुप्ले को कहा जाता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर वन। हालांकि ये गलत है स्टेटमेंट, लेकिन हमें गलत फाइंड करना है, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपको दो पॉइंट पता लगे कि इंडिया की इंटरनल पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करने वाला पहला यूरोपीय फ्रांस का गवर्नर जनरल आपका डुप्ले था। और सब्सिडरी अलायंस, हालांकि ब्रिटिशर्स ने उसे काफ़ी लार्ज स्केल्स पे इंडिया पे इम्प्लीमेंट करा था, लेकिन उसका ओरिजिनेटर भी जो था वो डुप्ले ही हुआ करता था। ओके हम्म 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 ओके, चलिए अब बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Okay, let's see who will give the right answer. Question थोड़े हैवी टाइप हैं, लेकिन आराम से पढ़ो और जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। जी हाँ, थोड़ा आज क्वेश्चन का स्टैंडर्ड मैंने रखा है ताकि कम क्वेश्चंस में आपका दिमाग घूमे। Consider the following statement regarding Rigvedic Aryan. देखो, अगर ऋग्वैदिक एज की मैं बात करूं, ठीक है, ऋग्वैदिक एज, तो जो ऋग्वैदिक एज है ये आपकी फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से आपका सिक्स हंड्रेड बीसी तक है। इसके बाद महाजनपद पीरियड आता है। इसको हम फर्दर दो में डिवाइड करते हैं, एक है आपका ऋग्वैदिक पीरियड और आपका दूसरा है आपका लेटर वैदिक पीरियड या पोस्ट वैदिक पीरियड, ठीक है। तो जो लेटर वैदिक पीरियड है, दरअसल इसमें लोगों को आयरन की नॉलेज हुई थी, तो आपका लेटर वैदिक पीरियड है ना, ये आयरन एज कहलाया जाता है। पेड बैचेस में मैं पढ़ाते हुए इसके बारे में बताता भी हूँ, ठीक है। तो ऋग्वैदिक पीरियड पेस्टोरल होते थे, बिल्कुल सही। खाना बदोश होते थे, क्या होते थे? खाना बदोश। Their wealth was estimated mainly in terms of gold coins, नहीं, एनिमल्स स्पेशली काउज, ठीक है, काउ में उनकी वेल्थ देखी जाती थी, गोल्ड कॉइन में नहीं देखी जाती थी। Workers in metal made variety of articles, copper, bronze, iron, ठीक है, तो कॉपर, ब्रॉन्ज, आयरन तो बिल्कुल ये करते थे अगर लेटर वैदिक एज में देखा जाए, क्योंकि यहाँ पे हम पूरा वैदिक आयरन की बात कर रहे हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। ओके, तो बी आंसर आप सभी ने दिया है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है, बी ऑप्शन आपने सभी दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे क्या है, जब वैदिक सिविलाइजेशन शुरू होती है, देखो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक चीज़ बता रहा हूँ, जिन जो बच्चे पहली बार प्रिपरेशन कर रहे हैं वो उनके लिए ध्यान से। सबसे पहले हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो आपका 2500 बीसी से आपका 1750 बीसी तक होती है। इसके बाद आता है आपका वैदिक सिविलाइजेशन। वैदिक सिविलाइजेशन आपका 1500 बीसी से आपका 600 बीसी तक होता है। वैदिक सिविलाइजेशन के बाद आता है आपका महाजनपद पीरियड। अब टाइम तो है नहीं, नहीं तो आपको मैं समझा देता। महाजनपद पीरियड ये आपका 600 बीसी में था। इसके बाद आपका महाजनपद पीरियड के बाद आता है आपका मगधा।
मगधा एज। मगधा एज में हम तीन एम्पायर्स के बारे में पढ़ते हैं। वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले हर्यक वंश, फिर आपका शिशुनाग वंश और फिर आपका नंदा वंश। देन आपका इसके बाद क्या आता है? Maurya dynasty, Pushyamitra Shunga dynasty, Kanva dynasty, Satavahana आते हैं, फिर आपका इंडो ग्रीक आते हैं, फिर आपका कुषाण आते हैं, ठीक है। इस तरीके से फिर एक सीरीज चलती है। तो ये चीज़ है, तो ध्यान रखेगा। बिंबसार जो था आपका हर्यक डायनेस्टी का फाउंडर था, ये 543 बीसी में किंग बना था, ठीक है। 543 बीसी में किंग बना था और फाइव, 516 बीसी तक इसने रूल करा था। इस, ये जो हर्यक डायनेस्टी है ना, इसमें अजात शत्रु उसका बेटा था और उसने अपने बाप को मारा था, यानी बिंबसार को। तो इस डायनेस्टी को ना पितृहंता डायनेस्टी भी बुलाया जाता है। क्या बुलाया जाता है? पितृहंता डायनेस्टी भी इसको बुलाया जाता है। Okay, this dynasty is also known as Pitrahanta dynasty. क्यों? क्योंकि अजातशत्रु ने अपने पिता को मारा था। फिर he ex-, he consolidated his position through matrimonial alliances. तो इसने अपने एम्पायर को वैवाहिक संबंधों पे बढ़ाया था। डेफिनेटली इसकी तीन शादियां हुई थी। आ, कौशल महाजनपद की महाकौशला से हुई थी, जिससे इसको काशी दहेज में मिला था। फिर इसकी लिच्छवी राजकुमारी थी चेलना, उसकी इससे विवाह हुई थी, जिससे अजातशत्रु की प्राप्ति हुई थी। और एक शेमा जो पंजाब के मद्र कलान की थी। तो इसने अपना मैरिज अलायंसेस है। लेकिन ये स्टेटमेंट आपकी गलत है, क्योंकि इन्होंने क्या करा था, बौद्ध धर्म और जैन धर्म, अ, महावीर स्वामी तो बल्कि इनके एक तरीके से साले साहब थे, क्योंकि मा-, महावीर स्वामी जी की जो पत्नी थी त्रिशला और इनकी जो धर्म पत्नी थी, ओके, इनकी जो धर्म पत्नी थी चेलना, वो क्या कहते हैं, बहनें थी आपस में। तो इस वजह से ये आपका गलत है, क्योंकि इनके समय में ही इन्होंने तो गौतम बुद्ध को संरक्षण दिया था और वर्धमान महावीर ने भी जैन धर्म का प्रचार करा था। तो ये थर्ड स्टेटमेंट गलत है, इसी वजह से इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा। हम्म, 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 हम्म। सो 1 एंड 2, रजत कुमार भट्ट बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो। तो क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा हाई है, इसीलिए बच्चे कम हैं, कोई बात नहीं। चलिए, जलियांवाला बाग मस्कार, कल मैंने उधम सिंह देखी प्राइम वीडियो पे, अच्छा लगा देख के काफी, आई होप आप लोगों ने भी देखी होगी। तो General Dyer was exiled to Britain, Rabindranath Tagore renounced the British now Rowlatt Act was repealed by the Britishers. तो बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
ओके, तो जब देखो जो दो जनरल डायर थे, एक था माइकल ओ डायर जो अमृतसर का गवर्नर था, उसी को सरदार उधम सिंह ने जाके मारा था, और जनरल डायर इनका नाम था रेगलिन डायर, इन्होंने गोलियां चलाई थी माइकल और डायर के कहने पे, तो इन्हें एग्जाइल कर दिया गया था, ब्रिटेन वापस भेज दिया गया था। बिल्कुल रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी उपाधि वापस ले ली थी, और रॉलेट एक्ट इसे भी क्या कर लिया गया था, वापस ले लिया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। हम्म, हाँ बिल्कुल, A F, A F S B की तैयारी करो सर। मैं तो चाहता हूँ अगला देखने की ज़रूरत ही ना पड़े, ठीक है रजत, मैं तो चाहता हूँ अगला आपको देखने की ज़रूरत ही ना पड़े। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट, जल्दी से देखते हैं कौन इस क्वेश्चन का आंसर देता है। <coughs> ओके, अल्फांसो डी अल्बुर्के। देखो अगर इंडिया में यूरोपियन कंपनी का सबसे पहले देखें तो सबसे पहले पोर्टुगीज आए, फिर डच आए, फिर ब्रिटिशर्स आए और फिर फ्रांस आए। तो P D F, P D B F इस तरीके से याद रखिएगा। ओके, डच आपके कब आए थे? 1498। ओ सॉरी, पोर्टुगीज कब आए थे आपके? अरे पोर्टुगीज, ओके पोर्टुगीज आपके कब आए थे? 1498 में आए थे और 1961 में गए, सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए थे। इनका जो पहला गवर्नर था वो अल्बुर्के नहीं था, वो कौन था? अल्मीडा था, अल्मीडा, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। इसने एक पॉलिसी अडॉप्ट करी थी जिसे ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है, जिसे क्या बोला जाता है? Blue water policy. तो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गई, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत, तो आपका ऑब्वियसली आंसर निकल के क्या आ जाएगा? 2 और 3, क्योंकि इसने 1510 में आपका गोवा को जीता था। 1510 में किसको जीता था? गोवा को जीता था। इसी वजह से real founder of Portuguese power in the east कहा जाता है। और भारत में सबसे पहले सती सिस्टम को भी इसी ने ही खत्म करा था। ओके, हम्म, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। हाँ बिल्कुल, वाराणसी में अपना रिलैक्स हो, 7 दिन बाद भगवान करे आप अपने सपने को पूरा कर पाए। अब पोर्टुगीज के बाद जो आते हैं वो क्या, कौन आते हैं? पोर्टुगीज के बाद डच आते हैं, ठीक है। डच, डच आपके कहाँ के होते हैं? नीदरलैंड, ठीक है, जिसकी कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम, और जिसके एक सिटी है द हेग, वहाँ पर आपकी क्या है, आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर है। तो डच 1596 में आए थे सबसे पहले, लेकिन इनका ज़्यादातर ध्यान ना किस पे था? इंडोनेशिया पे था, जिसको ये ईस्ट इंडीज कहते थे। तो इनकी पहली फैक्ट्री मछलीपट्टनम में बनी थी। और ये भी स्टेटमेंट सही है, ये 1759 में इनकी एग्जिस्टेंस खत्म हो गई थी। इसे बैटल ऑफ हुगली या battle of Chinsura, okay, battle of Chinsura भी बोलते हैं, इसे बैटल ऑफ बेदरा भी बोलते हैं। ब्रिटिशर्स ने इन्हें बहुत बुरी तरीके से डिफीट कर दिया था और इनकी एग्जिस्टेंस इंडिया में ख़त्म हो गई थी, और इनकी एग्जिस्टेंस इंडिया में ख़त्म हो गई थी। इसलिए both of the statement incorrect पूछा है यहाँ पे, तो इनकरेक्ट कोई सी स्टेटमेंट नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, नीदर, ठीक है। इनकरेक्ट कोई सी भी स्टेटमेंट नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नीदर वन नीदर टू, ठीक है। और कल ध्यान रखिएगा, कल मैं वर्ल्ड मैपिंग पे क्वेश्चन कराऊंगा, इसी वजह से मैंने आज ज्योग्राफी के कम क्वेश्चन रखे हैं, क्योंकि कल जो हमारे क्वेश्चन होंगे वो वर्ल्ड मैपिंग पे होंगे। Okay, next question, with reference to the medieval kingdoms of north eastern India, what was the position of Paiks? Okay, Paiks, तो पायक्स क्या होते थे अहोम किंगडम में, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है अहोम किंगडम, जिस जो अभी मैंने आपको पहले भी कराया। ओके, अहोम किंगडम में आपका जबरन आपसे मजदूरी करी, कराई जाती थी, फोर्स्ड लेबर। तो जो फोर्स्ड लेबर करते थे उनको पायक्स बोला जाता था। उनको क्या बोला जाता था? पायक्स बोला जाता है। ओके ओके, इनकरेक्ट क्यों पूछ रहे हो वो मैं आपका देख रहा हूं कि तुम्हारा माइंड कितना अटेंटिव है। Do not jump to the point, reach to the point. आप लोग पेपर करते हुए जल्दबाजी करते हो, पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ते, इस वजह से इनकरेक्ट। ये भी एक तरीका होता है पजल्ड करने का, समझ रहे हो, ये भी एक तरीका होता है पजल करने का। Consider the following statement regarding salt satyagraha. भाई इस क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं दूंगा, आप लोगों को देना। मैं तो साइड में बैठ जाता हूँ और आप लोगों के आंसर दे रहा हूँ, देख रहा हूँ, देखते हैं कौन कौन चीता इसका आंसर देता है। ओके, जल्दी बता।
नहीं नहीं सचिन, अल्फांसो डी अल्बुकर्क फर्स्ट नहीं था, वो सेकंड गवर्नर था, 1504 में बना था। चलिए जल्दी बताओ इसके, इसका आंसर क्या है। Salt satyagraha was started, it was a campaign of tax resistance. Okay जल्दी से बताओ। सेवनटीन का फिर गलत कर रहे हो क्वेश्चन, फिर गलत कर रहे हो रजत, ध्यान से पढ़ो, अरे ध्यान से पढ़ो मेरे वीरो। भाई सॉल्ट सत्याग्रह डांडी पे से शुरू हुआ था या डांडी पे खत्म हुआ था? अब बताओ, सॉल्ट सत्याग्रह पहली स्टेटमेंट अगर ध्यान से पढ़ो तो सॉल्ट सत्याग्रह डांडी से शुरू हुआ था या डांडी पे खत्म हुआ था? हाँ ठीक है, तो ये आपका डांडी पे। दरअसल बारह मार्च को 1930 को, पहले जब मैं छोटा था ना तो मैं सोचता था कि गांधी जी डंडी लेके चले थे और मार्च के महीने में चले थे, इसलिए डांडी मार्च कहलाता था। खैर, तो ट्वेल्थ ऑफ मार्च 1930 को ये शुरू हुआ था साबरमती के संत के द्वारा, साबरमती आश्रम से, ठीक है। और गांधी जी के कित-, साथ कितने लोग थे? 78। और महिलाओं का जो नेतृत्व कर रही थी वो कर रही थी सरोजिनी नायडू, ठीक है, सरोजिनी नायडू महिलाओं का नेतृत्व कर रही थी। इन्होंने 240 माइल्स कह लो, ओके, या 390 किलोमीटर्स कह लो, इतनी दूरी को आपका 24 डेज में कंप्लीट करा था। और ये आपका डांडी पहुंचे थे, ये एक गुजरात के कोस्ट पे विलेज है, आपका सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को। और गांधी जी ने मुट्ठी भर नमक उठा के नमक कानून को तोड़ दिया था। तो आपकी पहली स्टेटमेंट गलत हो गई, पहली स्टेटमेंट गलत, ओके। तो आपका दो ही स्टेटमेंट आपकी सही है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। Option number C will be the right answer of this question. Okay very good. चलिए अगला क्वेश्चन, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है और इसमें आपको आंसर भी बताना है कि भाई जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो कौन सी, कौन से देश से है, ये भी आपको बताना है। भाई मिस यूनिवर्स 1994 में सबसे पहले बनी थी, आ, क्या नाम है, सुष्मिता सेन, और 2000 में लारा दत्ता। उसके बाद अभी तक कोई बनी ही नहीं है इंडिया में। वैसे 2000 में तो कमाल हो गया था, Priyanka Chopra Miss World, Lara Dutta Miss Universe और Dia Mirza Miss Asia Pacific. I was in that time 10th class, तो इस वजह से याद है क्योंकि पढ़ाई के अलावा मेरा सभी कामों में मन लगता था। तो बताइएगा, who has been crowned Miss Universe for the year 2020?
एंड्रिया मेजा, ओके, तो कौन सी कंट्री से है Andrea Meza? Andrea Meza is related to which country? कौन से देश से है एंड्रिया मेजा, जरा बताओ। Andrea Meza is related to which country? Mexico से, बिल्कुल Mexico, Mexico. Next question, Mexico North America की ओनली कंट्री है जिससे लाइन ऑफ कैंसर होकर गुजरती है। चलिए, कैनावाइड्स, कैनबीज होता है जो आपका मैरिजुआना यानी भांग से बनी हुई जो चीज़ें होती है, तो सस्ते नशे। <laughs> ओके, सो कौन सा विश्व का पहला देश बना है जहां पर सिंथेटिक कैनबीज को, क्या सब्सटेंस को प्रोहिबिट कर दिया गया है? यूएसए, यूएसए में तो कई स्टेट में मैरिजुआना इलीगल है और कई स्टेट में इसको लीगल कर रखा है। इंडिया में तो खैर करिज्मेटिक ड्रिंक पीते हैं इसका। अभी, अभी तो खैर दिवाली आएगी, मार्च में जब होली आती है तो यही काम होता है। तो ये आपका है चाइना। ये खाते तो ये इतने ऊट पटांग है, बताओ इनको मैरिजुआना से क्या दिक्कत हो गई। अगला, कालबेलिया डांस। ओके, तो कालबेलिया डांस आपका राजस्थान से है, बिल्कुल सही बात। ये केवल वुमेन करती हैं, बिल्कुल सही बात। कालबेलिया तो वुमेन है ना, घूम घूम के नाचते हैं। और it was included in the UNESCO list of intangible cultural heritage in 2010, बिल्कुल। तो इसका आंसर आपका 1 2 3 होगा। अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड लार्जेस्ट रूरल, हाँ ये करंट का एक क्वेश्चन है, भारत नेट प्रोजेक्ट। चलो इसके बारे में पढ़ो और आंसर दो। हम्म, हम्म, भारत नेट प्रोजेक्ट ये प्राइम मिनिस्टर ने भी शुरू करा है। It is the world largest rural broadband connectivity program using optical fibre. It is being implemented by Ministry of Electronics and Information Technology. हाँ, पूरे ब्रह्मांड की। तो जल्दी से बताइएगा, what will be the answer of this question? Bhavna Dhyani gave the very correct answer. Uttarakhand से राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर है। इसके लिए तो एक अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है, भारत नेट प्रोजेक्ट लिमिटेड बनाया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अभी जी ट्वेंटी की मीटिंग होगी आपकी इटली में, ठीक है, कहाँ पे होगी? इटली। इस बार इटली के पास चेयरमैनशिप है जी ट्वेंटी की। 2022 में इंडोनेशिया के पास है, ठीक है, किसके पास है? इंडोनेशिया के पास है। 2023 में अपने भारत के पास है। तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का answer. G twenty is a informal group of twenty countries within the European Union as observer. It does not have any permanent secretariat or headquarter. So Sagnik Deb ने इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी बताया है। भावना बेटा नहीं, देखो जी ट्वेंटी में आपका 19 कंट्रीज हैं प्लस यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन में आपका 27 कंट्रीज है, तो दैट मीन्स ये आपका गलत हो गया क्योंकि यूरोपियन यूनियन ऑब्जर्वर नहीं है। इटली यूरोप में पड़ता है ना, ठीक है, तो ऑब्जर्वर में तो नहीं होगा ना, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। पहला स्टेटमेंट गलत, दैट मीन्स ये तो आंसर नहीं हो सकता। <clears throat> आपका क्या बच गया? ऑप्शन नंबर टू बच गया। ओके, इसका कोई परमानेंट जैसे सार्क का है, बिम्स्टेक का है, ठीक है, ओ आई सी का है, एस सी ओ का है, लेकिन इसका नहीं है, ठीक है। अगला question, name the Indian women, okay, oh sorry, name the Indian who has won Whitley award. ये वाइटले अवार्ड को ना ग्रीन ऑस्कर बुलाया जाता है, ठीक है, क्या बुलाया जाता है? ग्रीन ऑस्कर हम इसको बुलाते हैं। तो ये वाइटले अवार्ड जो है, करंट अफेयर्स आज जो आपका कवर हो रहा है वो आपका कवर हो रहा है एटीन्थ ऑफ मई से थर्टी फर्स्ट ऑफ मई तक का, ठीक है, यानी मई का कल मैंने आपको कंप्लीट कराया था फर्स्ट ऑफ मई से सेवनटीन्थ ऑफ मई। आज जो करंट अफेयर्स में कंप्लीट होगा आपका एटीन्थ ऑफ मई से आपका थर्टी फर्स्ट ऑफ मई तक होगा। तो ये जो मिला है वाई नुकुलू फोम को मिला है। अब इनके बारे में इन्हें अवार्ड क्यों दिया गया, क्या है, ये काम मेरा नहीं है बताने का, इस पर खुद आर एन डी यानी रिसर्च करा करें आप, ठीक है। हम्म हम्म सर आर्मी में जाके मेरा, अच्छा जैक लाई में, ओके सर। सर मैं आशा करता हूँ कि इस बार आपका एसएसबी क्लियर हो। जो इन सर्विस में होते हैं ना, जैसे मेरे से कई स्टूडेंट हैं जो एयरफोर्स में हैं, नेवी में हैं, जो प्रिपरेशन करते हैं ऑफिसर रैंक की, तो एसएसबी में वो एक चीज़ मेरे को बताता है कि जो आपका फ्रेश कैंडिडेट या सिविलियन कैंडिडेट होता है उससे ज़्यादा आपका टफ हो जाता है, क्योंकि आप ऑलरेडी वर्किंग में होते हो तो वो आपसे ज़्यादा उम्मीद करते हैं। तो failure is the way of success, और आप तो आर्मी मैन हो, आपके लिए तो इम्पॉसिबल कोई चीज़ नहीं है। बस अपने में ट्रस्ट रखो और अच्छी करने की चीज़ रखो। अब ना ना एक मैं थोड़ा सा आपको जो मैं अपने एक्सपीरियंस है कि आप ना एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर करो, ठीक है, एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर करो ताकि आपके एग्ज़ाम के जो मार्क्स और एसएसबी के मार्क्स मिलके आपकी अच्छी मेरिट बने, बस। Okay, and all the best. भगवान करे आपका इस बार क्लियर हो जाए एसएसबी और मेरिट में भी आप आ जाओ। ओके, सुपर कंप्यूटर सिमोरोग ये कौन सी कंट्री ने डेवलप करा है? तो ईरान ने करा है, ठीक है, ईरान। ईरान के ऊपर एक चीज़ और ध्यान रखेगा, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ, इसका न्यूएस्ट न्यू मेंबर भी है ये, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि न्यू मेंबर ऑफ एससीओ, तो वो कौन बना है? न्यू मेंबर ऑफ एससीओ वो कौन बना है आपका? ईरान बना है। चलिए अगला क्वेश्चन, सुपर कंप्यूटर ये तो हो गया। अब यूनियन कल्चरल मिनिस्टर ने कि how many sites cultural sites, okay ध्यान रखिएगा कल्चरल साइट्स है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है, ये क्या है? कल्चरल हेरिटेज साइट है। World heritage site, cultural heritage sites have been added into the UNESCO world heritage site, तो ये आपकी सिक्स ऐड की गई हैं, ठीक है। ये कौन कौन सी है आपकी? Ganga Ghats of Varanasi, temple of Kanchipuram, Satpura tiger reserve, Maharashtra military architecture, Hiren Bankal megalithic site और बेट घाट, लमे घाट, नर्मदा वैली। और ध्यान रखिएगा फोर्टियथ जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, फोर्टियथ जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो किसको सिलेक्ट किया गया इस बार? धौला वीरा, ठीक है, धौलावीरा, ये विश्व की विश्व धरोहर है, ये धोलावीरा आपका गुजरात में पड़ती है। Okay, next question. Okay, hmm, Chabahar port भी है बिल्कुल। कौन से डिस्ट्रॉयर को आपका डीकमीशन किया गया है, यानी उसको रिटायर कर दिया गया है। ओके, आईएनएस सह्याद्री, अरिहंत, राणा या राजपूत? तो ये कौन सा है? आईएनएस राजपूत। डिस्ट्रॉयर होता है, देखो शिप जो फाइटिंग शिप होती है ना, फ्रिगेट्स होता है, डिस्ट्रॉयर होता है, और आपका एयरक्राफ्ट कैरियर होता है, बैटल शिप होता है। डिस्ट्रॉयर में क्या होता है, फायर पावर ज़्यादा होती है, और इसमें ये आपका सबमरीन को भी टारगेट। आईएनएस गाज, जो पीएनएस गाजी है उसको जो नेस्त नाबूद करा था वो आईएनएस राजपूत नहीं करा था, ठीक है, पीएनएस गाजी को। हम्म 2020 में FIFA under 17 women's world cup, ये <clears throat> हम्म ओके, ये आपका कहाँ पे होगा? ये 2019 से ये होना था 2020 में, लेकिन कोविड के कारण नहीं हो पाया। अब ये कहाँ पे होगा? अरे वर्ल्ड कप तो आज से भी वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है ना, हाँ, तो जल्दी से बताइएगा कहाँ पे होगा। तो ये आपका इंडिया में होगा। Okay, FIFA under 17 women's world cup है, ध्यान रखिएगा ये। Which animal will be reintroduced after being declared in extinct in 1952? ठीक है, तो इसको जो रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा वो कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ठीक है, तो ये कौन सा है? सुमार्टियन राइनोसोरस। अब मध्य प्रदेश में राइनोसोरस तो का तो कोई काम नहीं होगा क्योंकि उस टाइप का नहीं है। Pink headed duck, Indian archos और चीता, तो चीते को लाया जाएगा। चीता पहले इंडिया में भी होता था। हम्म बिल्कुल, हम्म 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 ओके, अफ्रीका से बिल्कुल। माउंट नियाग्रो, नियाग्रोंगो, ध्यान रखिएगा पिछली बार CDS में माउंट मेरापी पे क्वेश्चन आया था, असिस्टेंट कमांडेंट में आया था, क्योंकि उसमें इरप्शन हुआ था। तो ध्यान रखिएगा ये इस तरीके का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, क्योंकि इंडोनेशिया में माउंट मेरापी में एक्सप्लोजन हुआ था और वही सेम उठा के असिस्टेंट कमांडेंट में डाल दिया गया था। तो माउंट नियाग्रंगो इरप्टेड, तो ये आपका कहाँ पड़ता है? Democratic of Republic of Congo में। ठीक है, ये डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ये सबसे डेवलप्ड कंट्री है। इसे पहले जायरे बुलाते थे, वो जो जायरे रिवर है ना, जिसे अब कॉन्गो रिवर बुलाते हैं, जो इक्वेटर को दो बार इंटरसेक्ट करती है, वो इसी में ही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, बशर अल सहद, ठीक है, reappointed for the president of which country? जल्दी से बताओ, बशर अल सहद ये कौन से देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? जल्दी से बताओ, बशर ओके, अल असद, ठीक है, ये कौन से देश के क्या बने हैं? प्रेसिडेंट बने हैं। तो इनका नाम आप आईएसआईएस के टाइम से सुन रहे होंगे। आईएसआईएस की शुरुआत ही कहाँ से हुई है? सीरिया। सीरिया को पहले शाम बुलाया करते थे। सीरिया को पहले क्या बुलाया जाता था? शाम बुलाया जाता था, ठीक है। Name the female IF officer who has become first women flight test engineer of India. देखिए अभी कश्मीर की एक हमारी बेटी है, ओके, जिनका नाम है माव्या सुडान, ठीक है। ये कश्मीर की जो बच-, मैम है, ये, ये इंडियन एयरफोर्स में फर्स्ट फाइटर पायलट बनी है, हु हेल्स फ्रॉम कश्मीर। आपको ये बताना है first women flight test engineer, तो वो बनी है अर्सिथा वी ओलेट्टी। कौन बनी है? अर्सिथा वी ओलेट्टी, यस। हम्म, बिल्कुल बैकिंग होगी रशिया की। इंडियन ओलंप, ये जो टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे उसमें इंडिया की तरफ से एक रेफरी गया था जिनके नाम था अशोक कुमार। और ध्यान रखिएगा इनको U W W universal world wrestling ने भेजा था, यानी ये कौन से है? कुश्ती से रिलेटेड है, रेसलिंग से रिलेटेड है, रिलेशन है। Okay, now next question, name the woman mountaineer who has created record for the world fastest ascent to the, uh, Everest. Everest पे सबसे तेज चढ़ने वाली महिला का नाम बताइए। तो ये कौन बनी है? सांग हिंग हुंग। इनका ये टीचर है, हांगकांग से है, ये हांगकांग से। Okay, now next question, who has been appointed as the new president of International Narcotics Control Board from India? तो वो कौन बने हैं? जगजीत पावड़िया। अभी एनसीबी कितना न्यूज़ में चल रही है due to the Aryan Khan, so इस वजह से डाला मैंने कहा आपसे पूछ लिया जाए कि इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के जो नए प्रेसिडेंट बने हैं वो भारत से, उनका नाम क्या है? जगजीत पावड़िया उनका नाम है। Okay, consider the following statement. Earth crust density higher than the mantle part of the earth. जैसे अर्थ में जितना आप अंदर जाओगे ना उतनी डेंसिटी बढ़ती जाएगी, ध्यान रखिएगा। तो अर्थ क्रस्ट तो ऊपर होती है, ठीक है, तो आपका इसमें क्या पूछना है? इनकरेक्ट पूछना है। तो आपका ये फर्स्ट इनकरेक्ट है। इनर कोर जो है वो हाई टेम्परेचर के बाद भी सॉलिड स्टेट में, क्योंकि इस पर प्रेशर बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर हमें इनकरेक्ट ढूंढना है, इस वजह से ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। हम्म, Okay, option number A. Next question, चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, what will be the answer of this question. और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। जल्दी से बताओ, आ, मार्शल आर्ट आपको बताने हैं, ये कौन कौन सी स्टेट से आपका रिलेशन है, ठीक है। ओके, जल्दी से बताओ what will be the answer of this question, ठीक है। जैसे मार्शल आर्ट सिलाभम, ये तेलंगाना का एक मार्शल आर्ट है, ठीक है। अच्छा, अब not correctly matched, okay okay रुको रुको, नॉट करेक्टली मैच्ड, इसमें से आपको नॉट करेक्टली मैच्ड बताना है। तो कलपरेत्रु ये तलवार से खेलते हैं, ये तो केरला का है, ठीक है, ये तो आपका केरला का है, ठीक है। थांग टा, ठीक है, थांग टा, थांगला है वैसे तो ये थांग टा, ये थांग टा जो मार्शल आर्ट है ये आपका मणिपुर से है, ठीक है। एक थांगला भी है वो आपका थांग, ये आपका कहाँ से है, मणिपुर से है, ठीक है। तो ये आपका गलत हो गया। मर्दानी खेल, ओके, मर्दानी खेल, ठीक है, ये मर्दानी खेल जो है आपका महाराष्ट्र से है, ठीक है। मर्दानी खेल आपका क्या है, मी मराठा, महाराष्ट्र। और सिलाभम, सिलाभम मार्शल आर्ट जो है आपका तमिलनाडु से है, ओके, ये आपका तमिलनाडु से, तो आपका ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। Option number A will be the right answer है, ओके। हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल। तो ये मजा मज़ेदार होता है ना रॉन्ग, क्योंकि आप सभी लोग राइट आंसर की तलाश में रहते हो, लेकिन मैं आपको रॉन्ग आंसर दे देता हूँ, ओके। सो चलिए अब इसके बाद आता है आपका जीआई टैग पे एक क्वेश्चन आएगा। जीआई टैग, इस पे भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। जीआई टैग पे एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा अब आपको, ओके। इसमें आपको करेक्टली मैच्ड बताना है, ठीक है, इसमें आपको करेक्टली मैच बताना है, तो जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. GI tag पे और बेस्ड ये क्वेश्चन है। भालिया वीट, सोनार को आर्ट पेंटिंग, शाही लीची और आपका डिंडीगुल लोक, ओके। तो डिंडीगुल लोक तमिलनाडु। अब डिंडीगुल आपका तो एयरफोर्स एकेडमी भी है ना, ओके, डीडी गुल तो आपका और, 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 वो है, ये आपका <clears throat> ताले हैं, जैसे अलीगढ़ में ताले बनते हैं ना, तो ये तमिलनाडु में, सही है ये, ठीक है। फिर इसके बाद आता है आपका शाही लॉक, शाही लीची, सॉरी शाही लीची, ठीक है। तो शाही लीची जो है ना आपका पंजाब में नहीं है, बिहार से है, ठीक है। तो ये आपका कहाँ पे है, बिहार से है। तो आपका थर्ड आपका गलत हो गया। फिर भलिया वीट उत्तर प्रदेश, भलिया वीट उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में भलिया तो नहीं होता। बलिया वीट आपका जो है वो कहाँ से रिलेशन है इसका, उसका गुजरात से है, ठीक है। बलिया वीट का आपका कहाँ से रिलेशन है, आपका गुजरात से है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका two and four, option number C इसका राइट आंसर होगा। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। हम्म, ऑप्शन रॉन्ग, ठीक है। <clears throat> सो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। हाँ, बिहार से, ठीक है। <clears throat> एक बिहार से एक और है, एक आम का नाम है उसका, उसे भी जीआई टैग। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, ये कई बार वर्ल्ड मैपिंग पे कराया है। हम्म, ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। यांगटेज, मेकोंग, टूमैन, इरावडी। इरावडी तो म्यांमार में होके बहती है, अंडमान सी में जाके गिरती है। टूमैन भी आपका साउथ चाइना सी में, मेकोंग भी आपका south China Sea. Yangtze river जो एशिया की सबसे बड़ी रिवर है, ईस्ट चाइना सी में जाके गिरती है। हुआंग हो येलो सी में जाके गिरती है। तो ये हैं आपके क्वेश्चंस, ध्यान रखेगा। अड्डा 247 पर आपका तैयारी टॉपर वाली चल रही है, प्रिपरेशन उत्सव। अगर आप हमारे कोई भी लाइव बैचेस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करते हैं तो capital U one nine one code use करने के बाद आपको 77% ऑफ मिलेगा। जैसे कि आपका अब CDS और एनडीए का एग्जाम है तो उसके लिए हमारे पास स्पेशल टेस्ट सीरीज पैक है जिसमें आपको सभी एग्जाम्स की टेस्ट मिलते हैं प्लस करंट अफेयर्स आपको मिलते हैं। कैपिटल यू 191 यूज़ करने के बाद आपको 505 रुपीज़ में एक साल के लिए पूरी टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिर ये हमारा शौर्य CDS का बैच चल रहा है, अभी तो ये चल रहा है, और बारह नवंबर तक ये ख़त्म होगा क्योंकि ये क्रैश कोर्स है। आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, आपको फिफ्टीन सेवनटीन रुपीज़ में पड़ेगा after using capital U one nine one discount code. AFCAT की जो प्रिपरेशन करना चाहते हैं पच्चीस अक्टूबर से शुरू हो रहा है, ये आपको एट हंड्रेड फोर्टी नाइन का ये बैच पड़ेगा after using code capital U one nine one. ये इसका एग्जैक्ट मेरे को पता नहीं है, लेकिन हाँ सेवेंटी सेवन परसेंट आपको ऑफ मिलेगा। फिर आ, सबका एक रामबाण है, अगर आप हमारे लाइव क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप महापैक लीजिएगा। एक साल का आपको ट्वेंटी नाइन हंड्रेड एटी नाइन रुपीज़ का मिलेगा आफ्टर सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट, और सिक्स मंथ का आपको twenty two hundred ninety nine rupees का मिलेगा। इसमें आपको सारी चीज़ मिलेगी, test series, live classes, video course and e books, सारी फैसिलिटी इसमें होगी। तो अगर आपको परचेज करना ही होगा तो छः मंथ का या बारह मंथ का आप डिफेंस महापैक लीजिएगा। प्राइस बहुत मिनिमम है, रीजनेबल है, सर्विस बहुत अच्छी है और इसमें आपको सभी classes, test series, live class, video course, e book सभी आपको मिलेगा। तो join defence Mahapack today and start your preparation for the defence examination. तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय Bharat, God bless you all. कल मिलता हूँ सुबह दस बजे वर्ल्ड ज्योग्राफी के थ्योरेटिकल लेक्चर के साथ। Bye bye.